हेलो स्टूडेंट्स, आज हमारी microcontroller and embedded system की फोर्थ क्लास है। इस क्लास में हम 8051 microcontroller के मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में समझेंगे। मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्ज़ाम के पर्पज़ से तो इंपॉर्टेंट है ही, साथ ही में वाइवा के पर्पज़ से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज इसमें से काफ़ी छोटे-छोटे क्वेश्चंस बन जाते हैं जो एग्जामिनर अक्सर पूछ ही लेते हैं। तो अच्छे से इसको समझिएगा, तभी आप बता पाएंगे और एग्ज़ाम में भी लिख पाएंगे जाके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पूछा गया है इसमें कि describe memory organisation of 8051 microcontroller. Microprocessor व microcontroller में एक मुख्य अंतर यह होता है कि microcontroller चिप में ऑन चिप मेमोरी अर्थात रोम व रैम होती है, जबकि माइक्रो प्रोसेसर में यह सुविधा उपलब्ध नहीं होती। इसीलिए किसी भी microcontroller का अध्ययन करते समय उसकी मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन को समझना बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाता है। अर्थात मेमोरी किस प्रकार से ऑर्गेनाइज्ड है, प्रोसेसर इस मेमोरी को किस प्रकार से एक्सेस करता है तथा microcontroller से एक्सटर्नल मेमोरी किस प्रकार इंटरफेस की जाती है। स्टूडेंट्स, ये जो वर्ड्स हैं कि एक्सटर्नल मेमोरी एंड इंटरफेसिंग, अधिकतर स्टूडेंट को इसका मतलब पता होगा, लेकिन मैं फिर भी बताना चाहती हूँ आप लोगों को कि ये क्या होता है। तो स्टूडेंट, एक्सटर्नल मेमोरी एक ऐसी मेमोरी होती है जो हम अपनी तरफ से microcontroller को देते हैं उसको, और फिर इंटरफेस करने का मतलब होता है ऐड करना, उसके साथ इंटरफेस करते हैं यानी कि जोड़ देते हैं। अपनी आगे आने वाली वीडियो में मैं एक्सटर्नल मेमोरी को एक्सप्लेन करूंगी, तब वहाँ पर और भी अच्छी तरीके से आपको पता चल जाएगा। फ़िलहाल मैंने आपको एक आइडिया दे दिया कि एक्सटर्नल मेमोरी होता क्या है। ओके, अब हम इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। तो यह है कि 8051 microcontroller memory को प्रोग्राम मेमोरी यानी कि रोम और डेटा मेमोरी रैम में डिवाइड किया गया है। ये भी एक क्वेश्चन बन गया आपका। 8051 microcontroller को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया है? टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। कौन-कौन से हैं वो? Program memory ROM and data memory RAM. Okay, अब हम बढ़ते हैं आगे। अतः प्रोग्राम मेमोरी प्रोग्राम्स को अर्थात इंस्ट्रक्शंस को स्टोर करती है, जबकि data memory temporary variable data और इंटरमीडिएट रिजल्ट्स को स्टोर करती है। अब ये टेम्पररी वेरिएबल डेटा क्या होता है? टेम्पररी का मतलब होता है कि कुछ समय के लिए, परमानेंट नहीं है वो, कुछ समय तक के लिए है वो। वेरिएबल डेटा यानी बदला जाने वाला डेटा। टेम्पररी वेरिएबल डेटा का मतलब क्या होता है? कुछ समय के लिए डेटा स्टोर है और जिसको हम बदल भी सकते हैं, यानी कि कुछ समय के लिए स्टोर डेटा जो बदला जा सकता है, टेम्पररी वेरिएबल डेटा कहलाता है।
ओके, फिर हम आते हैं 8051 microcontroller में उपलब्ध memory अपर्याप्त होने की दशा में उपयुक्त परिपथों का प्रयोग करके एक्सटर्नल memory ऐड की जाती है। देखिए फिर वही बात आ गई जो मैंने अभी आपको कुछ समय पहले बताई थी कि एक्सटर्नल memory क्या होती है। जब हम कोई बहुत बड़ा प्रोग्राम बनाते हैं तो हमारे पास microcontroller में जो उपलब्ध memory होती है वो कम पड़ जाती है, इसीलिए हमें अपनी साइड से memory ऐड करनी पड़ती है जिसको एक्सटर्नल memory कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, फिर आता है प्रोग्राम memory. इसको हम थोड़ा और अच्छे तरीके से समझ लेते हैं कि प्रोग्राम memory क्या होता है। 8051 के ओरिजिनल वर्जन में फोर के बी की इंटरनल रोम होती है। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कितने के बी की होती है इंटरनल रोम, फोर के बी की। 8051 की फोर के बी रोम की एड्रेस स्पेस, ये एड्रेस स्पेस जो है ज़ीरो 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 एच से ज़ीरो ट्रिपल एफ एच तक होती है। ये भी इम्पॉर्टेंट है, ये इसका एड्रेस है। हर किसी जो हमारी चीज़ होती है उसका एक एड्रेस होता है। जैसे कि हमारी रोम है उसका एड्रेस है। हमें कैसे पता चलेगा कि रोम कहाँ से कहाँ तक है, रोम memory कहाँ से कहाँ तक है, और रैम memory का भी एक एड्रेस होता है वो कहाँ से कहाँ तक है। ये पता करने के लिए एड्रेस स्पेस, इसको ये एड्रेस के द्वारा पता लगाते हैं। जैसे कि हम कहीं रहते हैं तो हमारे जो रिलेटिव्स हैं उनको कैसे पता चलेगा, हमारे एड्रेस से तो पता चलता है कि अच्छा हम इस जगह पर यहाँ रहते हैं। ठीक वैसे ही मेमोरीज़ के भी एड्रेस होते हैं जो है ये। ओके, अगर हम बात करें डेटा memory की तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट memory है। अधिकतर बच्चे क्या करते हैं, इसको स्किप कर देते हैं, लिख कर नहीं आते पेपर में। यहीं से बहुत अच्छे क्वेश्चन होते हैं। कभी-कभी तो एग्जाम में केवल यही पूछ लेता है कि 8051 microcontroller की डेटा memory को एक्सप्लेन करो। इसीलिए बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है इसको। मैं अच्छे से समझाऊंगी आपको, आपको बिल्कुल समझ में आएगा। और अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब दे दूँगी। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये है कि ओरिजिनल 8051 microcontroller में 128 बाइट्स इंटरनल रैम होती थी, होती थी, ठीक। जबकि आधुनिक 805 में कितने की होती है, 256 बाइट्स की होती है। तो टोटली कहने का मतलब ये है कि अभी जो है 256 बाइट की रैम यूज़ होती है किसमें, 8051 के डेटा memory में। इसमें से पहली 128 बाइट्स ज़ीरो ज़ीरो एच से seven F S address, working registers, bit addressable तथा जनरल पर्पस रैम होता है। आप देखिए, अब अब मैं आपको फिगर से बताऊंगी, आपको बिल्कुल समझ में आएगा इस लाइन का मतलब क्या है। देखिए 256 बाइट रैम होती है, यानी कि पहली 128 होगा, फिर दूसरा भी 128 होगा। तो पहली 128 की बात हो रही है यहाँ पे भी। ओके, तो पहली 128, ये देखिए क्या लिखा है, ज़ीरो ज़ीरो एच से सेवन एफ एच एड्रेस होता है, जिसमें working registers, bit addressable area और जनरल पर्पस रैम होता है। देखिए ये है हमारा ज़ीरो ज़ीरो एच से सेवन एफ़ एच तक, जिसमें ये जो हमारे बैंक्स दिख रहे हैं, ये हैं वर्किंग रजिस्टर्स हैं। देखिए ये आर ज़ीरो आर सेवन, ये क्या है, रजिस्टर्स हैं, ये सभी वर्किंग रजिस्टर्स हैं। ये हैं हमारे बिट एड्रेसेबल रजिस्टर्स, नंबरिंग भी याद रखनी है, सिक्सटीन होते हैं। ये है जनरल पर्पस रजिस्टर्स, कितने हैं, एट्टी होते हैं। उस लाइन का ये मतलब था। फिगर ज़रूर बना के आएँ, फिगर बना के आएँगे तो ज़्यादा अच्छे नंबर मिलते हैं। अगर आप थ्योरी लिखाएंगे तो फिगर का ज़्यादा अच्छा एक्सप्रेशन पड़ता है, ठीक है। फिगर ज़रूर बना के आएँ, इसको स्किप ना करें। और अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं तो है कि इन 128 बाइट्स में से पहली 32 बाइट्स ज़ीरो ज़ीरो एच से वन एफ एच एड्रेस में 32 वर्किंग रजिस्टर्स होते हैं जो फोर बैंक्स में डिवाइड होते हैं। Eight registers in each banks. In banks को bank zero, bank one, bank two व बैंक थ्री कहा जाता है। देखिए ये है इस लाइन का मतलब, क्या पढ़ा मैंने, इन 128 बाइट्स में से पहली 32 बाइट्स क्या होते हैं, ज़ीरो ज़ीरो एच से वन एफ एच तक, ज़ीरो ज़ीरो एच से वन एफ एच तक होते हैं, ठीक। बत्तीस वर्किंग रजिस्टर्स होते हैं। ये जो टोटल है ना, ये थर्टी टू वर्किंग रजिस्टर्स हैं, ठीक, जो फोर बैंक्स में डिवाइड हैं। देखिए फोर बैंक्स में डिवाइड हैं ये, और eight registers in each banks, each bank में एट रजिस्टर। देखिए बैंक ज़ीरो की बात करें तो यहाँ पर ज़ीरो से लेके सेवन यानी कि एट रजिस्टर हैं। अगर हम बैंक वन की बात करेंगे इसी प्रकार इसमें भी एट रजिस्टर्स हैं, टू में भी एंड इसमें भी। तो यही चीज़ यहाँ बता रहा है, ठीक। और इन बैंक्स को क्या कहा जाता है, बैंक वन ये है, bank zero, bank one, two, three ये कहा जाता है। फिर हम बढ़ते हैं आगे तो यह है कि इसके बाद की सिक्सटीन जी बी जो रैम होती है twenty H to two F H address bit addressable memory location होती है। सॉरी स्टूडेंट्स, मैंने बीच में थोड़ा टंग स्लिप कर गई थी, जी बी नहीं यहाँ पर बी है, यानी कि बाइट। सिक्सटीन बाइट रैम जो होती है वो twenty H to two F H address तक होती है। ये देखिए twenty H to two F H address है, क्या है ये, बिट एड्रेसेबल रजिस्टर्स हैं। और उसके बाद जो है एट्टी बाइट इंटरनल रैम जो है थर्टी एच से seven F H general purpose RAM area होता है। ये देखिए ये है हमारा थर्टी एच से seven F H general purpose registers area हो गया ये। तो होप कि आप लोगों को अच्छे से डायग्राम समझ में आया होगा, थ्योरी भी समझ में आई होगी। अगर अभी भी नहीं समझ आता है तो प्लीज़ कमेंट में पूछ लीजिए, मैं दोबारा से एक्सप्लेन कर दूँगी। वैसे कुछ स्टूडेंट्स को मे बी एक बार में समझ में नहीं आता है तो आप दूसरी बार वीडियो को देख लीजिए। वीडियो का आपको मतलब यही हेल्प रहती है सबसे बढ़िया कि आप इसको जितना मन चाहे उतनी बार देख सकते हैं और अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। सो अगर नहीं समझ आता है तो आप इसको दोबारा देखिए। ओके फ्रेंड्स, चलिए अब बात करते हैं कि जो बची हुई 128 रैम थी हमारी, यह जो होती है रैम स्पेशल फंक्शन रजिस्टर्स को अलाउड की गई है। अभी स्पेशल फंक्शन रजिस्टर्स क्या होते हैं इसका इसका भी एक अलग से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ये मैं आपको वहाँ एक्सप्लेन कर दूँगी।
इस क्वेश्चन के लिए इतना जो मैंने आपको बताया है बहुत होता है। अगर आप इतना लिख के आ जाते हैं ना, आपको पाँच नंबर पूरे पूरे मिलेंगे। और अगर आप इसमें स्पेशल फंक्शन रजिस्टर्स के बारे में ऐड करना चाहते हैं, अगर आपके पास टाइम ज़्यादा है और आपकी लिखने की स्पीड बहुत ज़्यादा है, तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। मैं अपने आगे आने वाली वीडियो में आपको स्पेशल फंक्शन रजिस्टर्स के बारे में अच्छे से बता दूँगी। ओके फ्रेंड्स, तो आज इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। धन्यवाद।